नमस्कार, स्वागत है आप सभी का astro tak में। मैं हूं भावना शर्मा, आपके लिए रोज लेकर आती हूं आपका दिन कैसा रहेगा, कार्ड्स के हिसाब से क्या करना है क्या नहीं करना है, इस सभी के बारे में हम बात करते हैं। तो आज का दिन शनिवार का दिन है, 3 मार्च। इसी के साथ आज के दिन में राहु काल का जो समय है 9:53 AM से लेकर 11:10 AM तक का रहेगा। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं Mesh राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। आपके लिए सबसे पहला कार्ड निकला है reverse of eight of wands and the world. तो आज के दिन में भविष्य के लिए बड़ी योजनाएं बनाते हुए नजर आएंगे। साथ ही में कोई भी इंपॉर्टेंट डिसीजन आज के दिन में आप लोग ले सकते हैं, कोई ऐसा काम कर सकते हैं जिससे कि आगे चलकर फ्यूचर में आपको उसका फ़ायदा मिलेगा। साथ ही में अगर बात करूं आपके फाइनेंसेस की, तो आज आर्थिक स्थिति काफ़ी ज़्यादा मजबूत दिखाई दे रही है। जैसे कि शनिवार का दिन है तो आज चींटियों को सतनाजा आपको खिलाना है। साथ ही में ओम शम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप आपको करना है। ऐसा करने से घर की नेगेटिव एनर्जी तो खत्म होगी ही, साथ ही में अगर शनि की ढैया चल रही है तो उससे आपके लिए थोड़ा सा जो टाइमिंग है, जो आपका हार्डवर्क है, चीज़ें आपके लिए थोड़ी सी स्मूथ हो जाएंगी। तो चलिए बात कर लेते हैं सब अब Vrishbh राशि वालों के लिए कैसा रहेगा दिन। कार्ड निकलता है आप लोगों के लिए 4 of pentacles and the 8 of wands. तो Vrishbh राशि वालों के लिए ऑफिस में आपके विचारों को अधिकारी बहुत ही गंभीरता से लेंगे आज के दिन में। साथ ही में कोई अच्छी खरीदारी भी कर सकते हैं, यानी कि शॉपिंग के प्लान्स बन रहे हैं आप लोगों के लिए। आज लिए गए ज़्यादातर फैसले आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद होंगे, तो किसी तरह का कोई कंफ्यूजन अपने दिमाग में मत रखें। आज के दिन में जो आपके लिए उपाय रहेगा, सरसों का तेल, उड़द, काले तिल, गुड़ और शनि यंत्र किसी भी शनि मंदिर में जाकर के आप लोग दान कर दीजिए। ऐसा करने से आप लोगों के लिए चीज़ें थोड़ी सी आसान हो जाएंगी, साथ ही में जो आपके काम के बीच में अड़चने आती हैं वो खत्म होंगी। चलिए जान लेते हैं Mithun राशि वालों के लिए दिन कैसा रहेगा। तो Gemini के लिए कार्ड जो निकल रहा है वो है the empress and 5 of swords. तो Mithun राशि वालों को आपको मानसिक तनाव आज के दिन में थोड़ा सा रह सकता है, लेकिन पैसे से जुड़े हुए मामले में आपको थोड़ा सतर्क रहना है क्योंकि नुकसान का डर भी थोड़ा सा रहेगा। साथ ही में पैसे से जुड़ा हुआ लेन देन अगर आज करते हैं तो उसमें किसी ट्रस्टवर्दी पर्सन को बीच में रखकर ही कोई आगे की तरफ फैसला करेंगे। साथ ही में आज का दिन अगर बात करूं स्टूडेंट्स की, तो स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ सकती है आपको सफलता हासिल करने के लिए, और ख़ासतौर पर एग्जाम टाइम चल रहा है, आपको फोकस अपना बढ़ाने की ज़रूरत है। एक तो सबसे पहली चीज़, जब भी आप पढ़ाई करते हैं ईस्ट फेसिंग होकर के पढ़ाई करिए। अपने स्टडी टेबल पर कॉन्सेंट्रेशन रॉक आप लगा सकते हैं, जिससे कि आपको फोकस करने में, कॉन्सेंट्रेट करने में मदद मिलेगी। इसी के साथ आज के दिन में शनि चालीसा का पाठ करना बहुत ही शुभ रहेगा। ऐसा करने से व्यवसाय में भी आपके लिए बढ़ोतरी के योग बनेंगे। तो चलिए अब बात कर लेते हैं Kark राशि वालों की।
आप लोगों के लिए कार्ड निकल रहा है the hierophant, साथ ही में the justice. तो आज के दिन में आपके जो मेंटोर्स हैं वो आपको सलाह देंगे। साथ ही में पैसा आप लोगों को थोड़ा सा बचा करके चलना है, उसमें किसी भी तरह का कोई रिस्क नहीं लेना। दुश्मनों से भी आज के दिन में सावधान रहना है, यानी कि जो कॉम्पिटिटर्स हैं उनसे थोड़ा संभल करके चलें। संतान को की सेहत को लेकर उनकी सेहत संबंधित परेशानी आपके सामने आ सकती है, तो अपने घर के जो बच्चे हैं उनके स्वास्थ्य का ध्यान ज़रूर दीजिए। उपाय क्या करेंगे? ओम प्रांग प्रींग प्रोम शम शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का आप लोग जाप करेंगे, लेकिन शाम के समय। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे, जान लेते हैं Singh राशि वालों के लिए कैसा है आज का दिन, क्या उपाय करने हैं आप लोगों को। कार्ड निकलता है Queen of Pentacles and King of Pentacles. आप लोगों के लिए बिजनेस में सोच समझ कर डिसीजंस लीजिए, क्योंकि आज के दिन में हो सकता है आप कंफ्यूज हो जाएं। साथ ही में जल्दबाजी में फैसले करना भी ठीक नहीं है। ऑफिस में विवाद में जीत होने के योग नजर आ रहे हैं, लेकिन वाणी पर आपको संयम रखने की ज़रूरत है। साथ ही में स्टूडेंट्स को अच्छी खबर मिलने की संभावना नजर आ रही है। उपाय क्या करेंगे आप लोग? इस मंत्र का जाप सुबह कम 12 बजे के बाद कीजिएगा। ओम नीलांजन समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छाया मार्तम संभूतम त्वम नमामि शनिश्चरम। इस मंत्र का जाप आप करेंगे। ऐसा करने से घर में अगर किसी को हेल्थ प्रॉब्लम है, जैसे मैंने कहा घर के बच्चे बीमार हो सकते हैं, उससे आपको निजात मिलेगी। चलिए बढ़ते हैं अगली राशि की तरफ। Kanya राशि यानी कि वर्गोस के लिए क्या कहते हैं कार्ड्स। कार्ड निकल रहा है आप लोगों के लिए King of Cups and Six of Pentacles. Business में फ़ायदा होने के योग नज़र आ रहे हैं। साथ ही में आप लोग थोड़ा सा इमोशनल डिसबैलेंस महसूस करेंगे, जिसकी वजह से आपके पार्टनर्स आप पर हावी हो सकते हैं या फिर आपके कलीग्स भी इस चीज़ का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो कोशिश करें कि अपना जो इमोशनल डिसबैलेंस है किसी के सामने एक्सप्रेस मत कीजिए। खान पीन में आज के दिन में संयम रखना है, क्योंकि कहते हैं ना, जैसा आप खाना खाते हैं वैसे ही आपका मन भी रहता है, वैसे ही आपकी विचारधारा भी हो जाती है। तो आज के दिन में बहुत ज़्यादा ऑयली या जंक फूड आपको नहीं खाना है। जितना पॉजिटिविटी की तरफ रहेंगे उतना ही आपके काम तो बनेंगे ही, साथ ही में आपके दिन में भी आप देखेंगे कि अच्छी खबरें आपको मिलेंगी, अच्छे समाचार आपको मिलेंगे। साथ ही में कई दिनों से अटका हुआ काम या रुका हुआ काम हो सकता है आज भी उसमें डिले आपको फेस करना पड़ जाए, लेकिन तनावग्रस्त नहीं होना है उसकी वजह से। उपाय क्या करेंगे? आज शनि स्त्रोत का पाठ करें, साथ ही पे पीपल के पेड़ में सरसों का तेल का दीपक जरूर जलाएं। चलिए आगे बढ़ते हैं, जान लेते हैं Tula राशि वालों के लिए दिन कैसा है। तो लीब्रन्स के लिए कार्ड निकलता है the King of Pentacles and the Lovers. आप लोगों के लिए आज के दिन में कारोबार फायदेमंद रहेगा। इसी के साथ नए सौदे देने वाले रहेंगे, क्योंकि आज अगर कोई भी डील आप फाइनलाइज करते हैं उसमें आने वाले समय में आपको अच्छा खासा फायदा होने वाला है। स्टूडेंट्स कुछ नया करने की कोशिश करेंगे, लेकिन आज जो ब्लड प्रेशर जिन लोगों को है, जो ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं, वो थोड़ा सा सावधानी बरतें। उपाय क्या करेंगे? हनुमान चालीसा का पाठ आज करना बहुत ही अच्छा रहेगा। ऐसा करने से आपके काम में आ रही रुकावटें तो खत्म होंगी, साथ ही में जो डिलेज हो जाता है अननेसेसरी या दूसरों की वजह से जो परेशानी हो जाती है वो भी खत्म होगी।
आगे बढ़ते हैं, Vrischik राशि वालों की बात करते हैं। स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन कैसा रहेगा? कार्ड निकलता है Ace of Pentacles and Ace of Cups। तो आज का दिन तो बहुत ही अच्छा रहने वाला है क्योंकि आप लोगों के लिए नई शुरुआत का समय है। साथ ही में आज अपनों से प्यार भी मिलेगा और उनकी वजह से आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। धैर्य से आज बातचीत करके किसी भी स्थिति का समाधान आप लोग निकाल लेंगे, लेकिन आपको ध्यान किस बात का रखना है कि विवादों से दूर रहने का प्रयास करें, नहीं तो आपकी छवि बिगड़ सकती है। उपाय क्या करना है? काली छतरी और खड़ाऊं किसी मंदिर में आप लोग दान कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं, जान लेते हैं Dhanu राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। तो सैजिटेरियंस के लिए कार्ड निकल रहा है King of Swords and the Tower। आप लोगों के लिए आज कुछ नया आपको नहीं करना है, कोई नया फैसला लेने से भी बचना है, नहीं तो एंग्जाइटी लेवल भी आपका बढ़ जाएगा। उस आपने जो डिसीजन लिया है उसकी वजह से आने के वाले टाइम में सोच सोच कर के आने इस डिसीजन की वजह से आगे वाला टाइम कैसा रहेगा, क्या होगा क्या नहीं होगा, इन चीज़ों के बारे में सोच सोच कर आप तनावग्रस्त रहेंगे। कार्य क्षेत्र में अधिकारियों से सहयोग और पैसा आप लोगों को लेकिन मिल सकता है, इसलिए आज कोई भी ऐसा काम करना जिसमें कि आप नए काम की तरफ बढ़ोतरी कर रहे हो, यानी कि मैंने कहा डिसीजन नहीं लेना, लेकिन आप किसी नौकरी की नई शुरुआत कर सकते हैं, इंटरव्यूज देने जा सकते हैं, उस क्षेत्र में या इस तरफ आपके लिए पॉजिटिविटी नजर आ रही है। उपाय क्या करेंगे? काले तिल लोहे की वस्तु आपको कहीं पे दान करनी है, कोई डकौत जो शनि का दान लेते हो ऐसे लोगों को आपको दान करनी है। बात कर लेते हैं Makar राशि वालों की। कैप्रिकॉर्न्स के लिए कार्ड निकलता है the Hermit and Nine of Cups। आप लोगों को धन लाभ के योग नजर आ रहे हैं। साथ ही में इस राशि वाले जो लोग हैं उनको मेहनत आज के दिन में ज़्यादा करनी पड़ेगी। अपने स्वभाव में उग्रता को थोड़ा सा कम कर दीजिए क्योंकि आज जितना ज़्यादा सॉफ्ट स्पोकन रहेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। आज पढ़ाई में मन नहीं लगने से थोड़ी परेशानी हो सकती है। उपाय क्या करेंगे? काले चने किसी गरीब को खिलाने हैं आपको। अब बात कर लेते हैं Kumbh राशि वालों की। एक्वेरियंस के लिए कार्ड निकल रहा है Page of Pentacles and Queen of Cups। तो आज Kumbh राशि वालों को बहुत ज़्यादा व्यस्तता रहने वाली है, पूरे ही दिन भर में भाग दौड़ रहेगी और नई चुनौतियां भी आपके सामने आएंगे, उनके लिए पहले से ही तैयार रहिए क्योंकि आज हार्डवर्क ज़्यादा करना पड़ेगा। किसी का अपमान आपको नहीं करना है, इस चीज़ पर ध्यान रखें। साथ ही में खुद पर, अपनी फीलिंग्स पर कंट्रोल करके चलें। कानून के क्षेत्र से जुड़े हुए जो स्टूडेंट्स हैं, यानी कि जो लॉ स्टूडेंट्स हैं, उन लोगों के लिए समय काफ़ी अच्छा दिखाई दे रहा है। उपाय क्या करना है? काला कंबल किसी ज़रूरतमंद को आपको दान करना है। अब जान लेते हैं Meen राशि वालों के लिए दिन कैसा है। कार्ड निकलता है आप लोगों के लिए Five of Pentacles and Four of Wands। तो आज का दिन Meen राशि वालों को अचानक कोई अच्छी खबर मिल सकती है। साथ ही में आपके जो साथ के लोग हैं, जो कलीग्स हैं आपके, वो आपके काम की तारीफ़ करेंगे, आपकी सोच की तारीफ़ करेंगे। अपनी सोच अच्छी रखें तो आपके संबंध भी मधुर हो जाएंगे। लेकिन आज ENT problems आपको परेशान कर सकती हैं। उपाय क्या करेंगे? सतनाजा आपको दान करना है, 7 अनाज मिला करके आपको दान करने हैं, या फिर गौशाला में जाकर आप गाय को खिला दीजिए अपने हाथ से। तो आज के लिए बस इतना ही। कल फिर होगी मुलाकात, कल फिर लेकर आऊंगी आपके लिए ऐसे ही आपकी राशियों का हाल। लेकिन तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और जुड़े रहिए astro tak के साथ।